ढलती हुई साम के साथ हम फिर चाहद चुके हैं Campe Rezant वीडियो लेकर यहाँ पर हम compare करने वाले दो बहतरीन के स्मार्टफोन हैं और आपको पताएं कि कौन सा है बहतर जो आपको purchase करना चाहिए करेंगे हैं सात में करेंगे के स्मार्टफोन आपको कोई भी देखने को मिलेगी सिर्फ उर सिर्फ रूड में की 1चा तो चैनलीकिंए के अ चाहिए पेलीज़ता पहले मिलीघुंग तो ठोग दिया के ब्टन को बेल आइकन की बटन को यहां पर मैं बात करते हैं धुकुरौ श्रीच करते हैं दोनों को आपको पताते हैं कौनसा बहता है क्योंकि अगर आपको कोई स्मार्ट फोन खरीदना है तो उससे पहले केंपरिजन वीडियो ज़रूर देख लेने जीए क्योंकि इससे आपको बहुत ही ज्यादा वेनिविट होने वाला है सबसे पहले अगर मैं बात कूं तो रियल्मी 3 प्रो को करते हैं अगर मैं डिस्प्ले के मामले में बात करें तो रियल्मी 3 प्रो काफी ज्यादा वेटर है कोडिंग यल्मी 3 कि अब वहीं चलिए नेक्स्ट के तरफ चलते हैं जो इसका कैमरा Realme 3 Pro खेकर मैं बात कहूँ तो 16 plus 5 Megafixl नहीं rear side में आपको dual camera देखने को मिलेगा जिसकी lenses होगी 16 plus 5 Megafixl की front के मैं बात कहलू तो आपको 25 Megafixl front camera देखने को मिल जाएगा वह ही अगर मैं बात कहूँ realme 3 के तो यहाँ भी जब को rear side में डूबल कैमरा देखने को मिल जाता है तेरा प्लस दो मेगा फिक्सल का और अगर मैं फ्रंट की बात करूंँ तो फ्रंट जो होगा तेरा मेगा फिक्सल होगा एफ 2.0 परचर के साथ में तेरा कैमरे के मामले में भी रियल्मी 3 प्रो काफी ज्यदा बेटर रहेगा अकॉर्डि में क्योंकि यह जो प्रोसेसर ऊक्ट और प्रोसेसर की में टॉप लॉक स्पीट के बारे में बात कूँँ तो टू पॉइंट वण गगार्ड पर इपर एस वी जो है काफी प्रोसेसर काफी ज़्यदा पावर्फुल हो जाता है वह यह गर में बात कूँँ रियल्मी 3 की तो तो इसके जो टॉप फॉलॉक के स्पीड है वो 2.1 गीगाट पर इंड पर फॉस्ट रन करता है यह प्रोस्टर के मामले मैं बताहूं कि किसके साथ जाने चाहे तो प्रोस्टर यार दोनों इस खाफी ज़्यादा बेटर रहेंगे अब इस प्रोस्टर को तो मैं बाद में रख रियल्मी 3 की मैं बात करूं तो रियल्मी 3 में जो आपको GPU देखने को मिलता है वो माली का G72 MP3 GPU देखने को मिल जाता है अब अगर मैं GPU की बात को कि कौन सा होगा बेटर तो दोनों की दोनों ही GPU काफी जादा पावरफुल है नि काफी जादा बेटर रहेंगे च्वाइस आपक मिल जाती है तो बैटरी के मामले में कहीं न कहीं रियल्मी 3 काफी जादा आगे रहेगा अब आती है प्रोसेसर की बात यहां पर अब मैं एक ची बता दूं मीडिया टेक का Helio P70 है वो आपके बैटरी को काफी जादा कम-कम जूम करता है अगर्डिंग स्नैप ड्रेगन के 710 के ठीक है तो यहां पर जो मीडिया टेक का Helio P70 का अपकी बैटरी को काफी कम-कम करता है स्नैप ड्रेगन के अकॉर्डिंग अब यहां पर बात को लो यहां पर आपके बैटरी भी बड़ी हो जाती है रियल्मी 3 में आपकी बड़ी बैटरी हो जाती है साथ ही साथ आपका ज 70 सब कुछ कर देगा बट यहां पर आपके बैटरी भी बचत होगी साथ ही साथ अपका प्रोसर भी अच्छा देखने को मिल जागा हाला कि प्रोसर दोनों ही फोन में काफी ज्यादा बहतरी देखने को मिल जाते हैं च्वाइस आपकी है कि आप कौन सा पर्चेस करना सकते हो दोनों ही स्मार्टफोन में हमें जो है वो एंड्रोइट का 9.0 पाई देखने को मिल जाता है आउट आप दा बॉक्स हाला की फीचर्स में हमें और भी अप्डेट देखने को मिल जाएंगे अंड्रोइट की तरफ से अभी आप यहां पात कुनों फिंगर्पिंट सेंसर की दोनों ही स्मार्टफोन में रियर्जार में फिंगर्पिंट सेंसर देखने को मिल जाता है फ्रेंट में हमें जो है फेस उनलोग देखने को मिल जाता है यह दोनों ही स्मार्टफोन में देखने को मिल जाता है लास्ट एंड फाइनल फीचर्स की बात कुनों जो है इसकी प् परचेस करना चीए, दस यानि रियल्मी 3 करना चीए, रियल्मी 3 प्रो करना चीए, तो यहाँ पर सब सब पहरे तो मैटर करता है, आप कितने बज़र तक जाना चाहते हो, दूसरा मैटर करता है, आपको कौन सा पसंद है, तीसरा मैटर मेरे उपिनियन के हिसाब से आपको जो देए न ची तो याँ 10,000 जवाब लगा हरो तो उससे चैमरा भी आपको बेटर मिल यागा फ आत्स चार्जिंग भी आफ को मिल जाएगी ठीकह तो इसे iç रे प्धिन ‏ चार्जी बिल जाएगा थो उससे टीन ह measurable यॉर्पे ज्यादा लगा तो लाइक करके जाना, साथ ही सथ बेल आइकन पी दबा देना यार, प्लीज भाई के बात है, तो एक बार बेल आइकन तो दबाई देना, और सब्सक्राइब तो करी लेना, मिलते हैं नेक्ष वीडियो में तब तक के लिए, बाय और शान आ रहा, I am signing out यार, झाल झाल